तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले क्वेश्चन को करते हैं। इसमें देखते हैं बेसिकली क्या है कि अब हम लोग वर्क एनर्जी पावर के लास्ट जो है centre of mass momentum collision के क्वेश्चन करने जा रहे हैं। इसमें कहता है दो दो बॉडी हैं, एक बॉडी का जो मास है वो वन के जी है और ये स्मॉलर बॉडी है, और दूस ये आ, और दूसरी है वो थ्री के जी की है। ये दो बॉडी है। Smaller body body of head on collision with stationary body, after collision small direction of motion with speed two metre पर, मतलब ये इससे यू वन से आ रही थी, यू से आ रही थी, और इसका यू तो यू टू जीरो हो गया, और इसका इनिशियल वेलोसिटी मान लेता यू है। अब ये कहते हैं जब कोलिजन हुआ है smaller body reverse इस डायरेक्शन ऑफ मोशन, तो स्मॉलर बॉडी अपनी डायरेक्शन ऑफ मोशन रिवर्स कर ली है और वो इधर को डायरेक्शन में जाने लगी है, ठीक है। मतलब ये इधर जा रही इस वन के जी वाली बॉडी, उसकी वेलोसिटी वी वन मान लेता हूँ, और ये जो है वो वी टू से जा रही है, और ये जो वी वन है वो दिया हुआ है two metre per second, clear है। Initial speed of smaller body before collision, U की वैल्यू निकालनी है, तो we need to calculate U. तो देखो कोलिजन के सारे प्रॉब्लम, अगर आप मेरा वीडियो देख रहे हो तो आपको एक बहुत ही डेप्थ में नॉलेज मिलेगा अनुभव और एक्सपीरियंस से। तो कोलिजन के सारे प्रॉब्लम सिर्फ दो लॉ में ख़त्म हो जाते हैं। एक है कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन जिसको न्यूटन ने बनाया था, तो E coefficient of restitution E वाला फार्मूला जो है वो velocity of separation, velocity of velocity of separation और divided by velocity of approach. तो ये वाला जो फार्मूला है वेलोसिटी ऑफ अप्रोच, तो अगर ये आप कॉन्सेप्ट लगा दोगे तो ये एक एक इक्वेशन हमेशा बन जाता है। इसको न्यूटन ने बनाया था। तो वेलोसिटी ऑफ सेपरेशन, तो वेलोसिटी ऑफ सेपरेशन कैसे निकालते हैं, जो ज़्यादा होता है V two minus V one और velocity of approach U one minus U two. ये अब इसमें वैल्यू रख देते हैं तो वी टू हमें पता नहीं है, वी वन हमें पता है, और ये माइनस माइनस प्लस हो गया क्योंकि अपोजिट डायरेक्शन में जा रहा है, और यू वन पहले बॉडी की इनिशियल वेलोसिटी यू है माइनस दूसरी जीरो थी, और ये कोलिजन पूरी तरह से इलास्टिक है बच्चों, देखो हेड ऑन इलास्टिक कोलिजन, तो इलास्टिक कोलिजन के लिए ई की वैल्यू वन हो गई, तो ये पूरा वन के बराबर हो गया। तो इसका मतलब ये हुआ कि V two plus two times U is equal to U, मतलब V two minus U equal to minus U, equation number first. तो ये यहाँ से मुझे मिल गया, बेसिकली इक्वेशन नंबर वन यहाँ से मुझे दिखने लगा। तो <clears throat> कोई दिक्कत और परेशानी वाली बात नहीं है यहाँ। चलो अगर तुम देखोगे इक्वेशन नंबर टू बनाओगे तो मोमेंटम कंजर्वेशन कर दो। ये दो लॉ सफिशियंट है। पहला जो लॉ था वो लॉ ऑफ हाँ coefficient of restitution, coefficient of restitution, restitution, तो ये कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन, दूसरा momentum by law of conservation of momentum, law of conservation of momentum. तो अगर मैं मोमेंटम कंजर्व करा देता हूँ यहाँ पे तो मुझे एक नया इक्वेशन मिल जाएगा। इनिशियल मोमेंटम कोलिजन से पहले और कोलिजन के बाद बराबर होना चाहिए। कोलिजन के पहले जो है M one U one plus M two U two must be equal to M two V two plus M one V one. अब इसमें क्या करना है, कुछ नहीं, वैल्यू रख देना है। एम वन वन के जी था, ये यू था, ये जीरो हो गया, और M two mass two K G कितना था भाई, ये फाइव के, ये कितना के जी था देखो, तो ये थ्री के जी था, और वी टू, वी टू मतलब इसकी वेलोसिटी तो हमें पता ही नहीं है, ये माइनस ये वन के जी था, इसकी वेलोसिटी टू आ गया, अपोजिट डायरेक्शन में जा रहा है। तो यहाँ से मुझे मिल गया u plus three times V two minus two, मतलब ये आ जाएगा यहाँ से, तो यहाँ से आ जाएगा u minus three times V two is equal to minus two, that is equation number two. तो अगर मैं इन दोनों को सॉल्व कर लेता हूँ तो मुझे u और वी टू मिल जाएगा। तो पहला जो इक्वेशन था वो था minus u plus V two is equal to minus two. अगर मैं इन दोनों को ऐड कर देता हूँ प्यारे बच्चों, तो ऐड करने के बाद मुझे क्या मिलता है, ये दोनों कट जाते हैं और ये वी टू इधर आ जाएगा minus two V two is equal to minus four, मतलब वी टू की वैल्यू आ जाएगी टू मीटर पर सेकेंड, जो कि सही है, पॉजिटिव डायरेक्शन में वी टू जा रहा है। तो अगर वी टू इतना आ गया तो u कितना आ जाएगा, तो u is equal to two minus u is equal to minus two, तो इस ये आ जाएगा minus u minus two minus two that is minus four, तो u is equal to आ जाएगा फोर मीटर पर सेकेंड। तो आई होप कि ये बहुत ही अच्छा प्रॉब्लम था और ये आई होप कि आप समझ में आ गया होगा। कुछ नहीं करना आपको, बस दो लॉ लगा देना है कोलिजन के प्रॉब्लम में। Thanks for watching this video, bye bye, take care.